सौम्या गांव की एक सीधी सादी 20 साल की लड़की है। वो अपने ही गांव में एक लड़के तरुण को मन ही मन बहुत चाहती है। कहीं ना कहीं तरुण भी सौम्या को पसंद करता है, बस दिल की बात कहने से डरता है। एक दिन उसने हिम्मत कर कर शर्माते हुए सौम्या को बोल दिया, सौम्या मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, क्या तुम करती हो? सौम्या शर्मा कर हंसते हुए भाग गई। फिर बहुत दिनों तक दूर से ही एक दूसरे को देखने का सिलसिला चलता रहा। एक दिन सौम्या और उसकी सहेली राधा खेत में जा रही थी। तरुण भी पीछा करते हुए आ गया और सौम्या को रोककर बोला, सौम्या मेरे सवाल का जवाब तो दे तो। सौम्या ने कहा, कल दूंगी, अभी जाओ, चाचा देख लेंगे, कल शाम को 7 बजे यहाँ खेत में आ जाना मिलने। फिर हाँ कहकर तरुण चला गया। राधा ने छेड़ते हुए कहा, कब तक तड़पाओगी बेचारे को, बोल क्यों नहीं देती? सौम्या हंसती है और भागते हुए बोली, मैं तो कब से चाहती हूँ पगले को, पर वो ही इतने दिनों से तड़पा रहा था, अभी मेरी बारी है। अगले दिन शाम का बड़ी बेसब्री से दोनों का इंतजार था। सौम्या ने बड़ी ही सुंदर सी नीले रंग की कुर्ती और सफ़ेद सलवार पहनी, बड़े बड़े कान के झुमके, चमकीली बिंदी लगाई और बाल खुले रखे। इधर तरुण चेक्स की लाल शर्ट और काली जींस पहने अपने आपको 10 बार आईने में निहारते दोनों के मन बेचैन हो रहे थे। बस अब बेसब्री से 7 बजे का इंतजार था। तरुण समय से पहले आ गया। थोड़ी देर बाद सौम्या भी आ गई। उस तरुण निहारते ही जा रहा था, मुंह से कुछ बोल ही नहीं पा रहा था। सौम्या ने कहा, देखते ही रहोगे या कुछ बोलोगे भी? तरुण बोला, आज तुम बहुत ही सुंदर लग रही हो सौम्या। अचानक सौम्या बोल पड़ी, तुम्हारे ही प्यार का तो जादू है, तो इतने दिन क्यों तड़पाया तुमने, जवाब क्यों नहीं दिया? सौम्या ने तरुण से कहा, मैं तड़पाती नहीं तो पता कैसे चलता कितना प्यार है तुम्हारे दिल में मेरे लिए। दोनों खेत के ऊपर बने मचान पर जाकर बैठ गए। ऐसे ही रोज मिलने लगे। घंटों तारे देखकर साथ बैठकर सौम्या कभी खाना लाती, तरुण के लिए अपने हाथों से खिलाती। कभी तरुण सौम्या के लिए फूल लाता तो कभी पायल। दोनों बहुत खुश थे और अपनी प्यार भरी दुनिया में खोए हुए थे, पर ऐसी बात छिपती कहाँ है, वो भी छोटे से गांव में। एक दो बार गांव के लोगों ने देख लिया और सौम्या का चाचा को बता दिया। सौम्या का चाचा गांव के जमींदार और पैसे वाले थे। उधर तरुण के पिताजी साधारण इंसान। उस दिन रोज की तरह सौम्या और तरुण मचान पर बैठे थे और एक दूसरे की बाहों में खोए थे। अचानक से सौम्या का चाचा गांव के 5-6 लोगों के साथ आ गए, तरुण को मारने लगे और सौम्या को खींचते हुए उसके घर ले गए। सौम्या चीखती रही, मत मारो तरुण को, पर न रुके और उसे उसको घर पटक कर उसके पिताजी से कह कर आए, कल से तेरा छोरा गांव में नहीं दिखनी चाहिए, नहीं तो जिंदा नहीं बचेगा।
उधर सौम्या के पिताजी और चाचा जी ने कहा, कल से सौम्या घर के बाहर नहीं जाएगी और इसके लिए जल्दी से रिश्ता देखो, इस महीने इसकी शादी हो जानी चाहिए। सौम्या के माँ ने भी उसे बहुत मारा और कहा, हमारी पूरी इज्जत उछाल दी। गांव में अब सर यहाँ इसी कमरे में प्यार पर पहरे लगा गए। उधर तरुण के पिताजी ने कहा, तू जा यहाँ से शहर, तेरी बुआ जी के पास। तरुण को कुछ समझ नहीं आ रहा था, क्या करे। उसने एक खत लिखा और राधा को कहा सौम्या के देने को। राधा ने चुपचाप खत सौम्या को दे दिया। खत में लिखा था, क्या तुम रात को भागकर बाबरी के पास आ सकती हो? मैं वहाँ इंतज़ार करूँगा और फिर हम शहर चले जाएंगे। सौम्या ने खत के पीछे हाँ लिखकर राधा को दे दिया और राधा ने तरुण को खत दे दिया। फिर दोनों रात होने के इंतज़ार करने लगे। रात हो गई, तरुण इंतज़ार कर रहा था पर सौम्या नहीं आई। तरुण सौम्या के घर के बाहर भी एक दो बार गया पर उसे वो नहीं दिखी। फिर सोचा कि शायद उसको प्यार ही नहीं है, इसीलिए नहीं आए और शहर बुआ जी के यहाँ चला गया। एक महीने निकल गया, दोनों तड़पते रहे पर न तो दोनों की बात हुई न वो कभी मिले। घर वालों ने सौम्या की शादी सुमेर से तय कर दी। सुमेर अच्छा पढ़ा लिखा लड़का था, पास ही के गांव में रहता था। सौम्या के दिल में आज भी तरुण था। सुमेर और सौम्या की शादी हो गई। सौम्या चाहकर भी तरुण को भूल नहीं पा रही थी। तन से वह सुमेर की हो पर मन तरुण में ही था। एक साल बीत गया, सौम्या गर्भवती हो गई। उसने एक बेटे को जन्म दिया। अब वो बेटे के साथ मस्त थी। दो साल बीत गए, अब वो तरुण को भूलने लगी थी। एक दिन उसके बेटे को बुखार आ गया। उसको सुमेर ने कहा, अभी गांव में नया अस्पताल खुला है, चलो वहाँ दिखा लेते हैं। दोनों पति पत्नी बच्चे को डॉक्टर को दिखाने के लिए ले गए। जैसे ही सुमेर और सौम्या केबिन में गए, सौम्या के डॉक्टर को देखकर होश उड़ गए। वो तरुण था। वो सौम्या को आज भी वैसे ही देख रहा था, बस शब्द नहीं निकले मुंह से। दोनों की आंखों में आंसू थे। उसने उसको बेटे को देखा, दवाई दी और कहा, दो दिन में ठीक हो जाएगा, दो दिन बाद दिखाने आ जाना फिर से। अतीत बार बार सौम्या को बेचैन कर रहा था। दो दिन बाद सुमेर ने कहा, आज तुम अस्पताल चली जाना, मुझे ज़रूरी काम है। सौम्या का दिल एक तरफ तो तरुण से बात करना चाहता था और दूसरी तरफ कदम लड़खड़ा रहे थे, क्योंकि कैसे सामना करेगी उसका। आज पर उसने जाना पड़ा। दिल जोर से धड़क रहा था। जैसे ही केबिन में गई, तरुण ने देखा और कुछ न कहा। सौम्या ने पूछा, कैसे हो तरुण? तरुण ने कहा, तुम जैसे छोड़कर गई थी वैसा ही हूँ।
सौम्या ने कहा, कुछ पूछोगे नहीं? क्या पूछूं, सब देख लिया, तुम कितनी खुश हो। एक मैं हूँ, आज भी तुम्हें नहीं भूल पाया। तुमसे मिलने फिर आया था गांव, पर राधा ने कहा तुम्हारी शादी हो गई, तुम क्यों नहीं आई सौम्या उस दिन? इतना तो बता दो। कितना तड़पता रहा मैं, तुमने बेवफा की मेरे साथ। सौम्या ने रोते हुए कहा, मैं बेवफा नहीं हूँ, मैं भी कम नहीं तड़पी हूँ। उस दिन आ रही थी तो माँ मेरे पास सो गई, उसने देख लिया और मेरे पैर पकड़कर गिड़गिड़ाने लगी कि ऐसे मत कर, गांव में बदनामी होगी, तेरे पिताजी मर जाएंगे, तेरी दो बहनें और है, उसका क्या होगा। उस कल्पना ने मुझे कमज़ोर कर दिया और रोक दिया। जिसने मुझे जन्म दिया उसका दिल कैसे दुखाऊं, बताओ तरुण। तरुण चुप था। सौम्या रोती हुई चली गई, पर तरुण बेचैन था। वो बार बार सौम्या से मिलना चाहता था और सौम्या भी बेचैन थी। दोनों की तरफ बढ़ रही थी। तरुण सौम्या के घर तक आ गया। सौम्या अकेली थी। तरुण ने कहा, चलो सौम्या भाग चलते हैं, मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बिन। सौम्या ने कहा, तुम जाओ, सुमेर आ जाएगा, मैं नहीं भाग सकती, मेरा परिवार है। तुम हर बार यही करती हो ना, कभी माँ कभी परिवार, बस मैं ही एक अकेला हूँ जो मर रहा हूँ तुम्हारे लिए, और तुम बेवफा कब तक ऐसे ही मुझे रुलाओगी। तुम्हें ढूंढता ही मैं यहाँ इस गांव में आया था। मुझे मालूम था तुम यहाँ हो, तुम्हारे कारण मैंने कभी शादी नहीं की, तुम दिल में नहीं जा रही हो, तुम चलो सौम्या। सौम्या ने कहा, देखो तरुण, इस मासूम बच्चे को इसकी क्या गलती है, इसे नहीं छोड़ सकती ना, नहीं इसके पिता से दूर कर सकती हूँ। सुमेर कितना प्यार करता है हम दोनों को, बस मैं ही सुमेर को अपना नहीं अपना पाई, पर जा नहीं सकती। और जोर जोर से रोने लगी। तरुण रोता हुआ चला गया, कहाँ गया पता नहीं, पर आज भी सौम्या रोती है तरुण के लिए, पर इस बंधनों से मुक्त नहीं हो सकती कभी भी, और तरुण के पास जा नहीं सकती। उनका प्यार बस दिलों पर तड़प गया। वो बस एक दूसरे को दूर से देख सकते हैं, पर एक दूसरे को कभी हो नहीं सकते। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और आपको किस प्रकार की कहानी पसंद है कमेंट में ये भी ज़रूर बताना। मैं आपके मनपसंद की कहानी लेकर ज़रूर आऊँगी। धन्यवाद।